अस्सलाम वालेकुम Waqas from ITFIXERTV। दोस्तों, अगर आप ब्लॉक वेबसाइट, ब्लॉक ऐप या ब्लॉक गेम को अपने laptop, कंप्यूटर, android फ़ोन या iphone में चलाना चाहते हैं तो उसके लिए बेहतरीन सबसे बेस्ट 2022 का जो vpn सर्वर है उसके बारे में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कि उस सॉफ्टवेयर को आप किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं, किस तरह से अपनी डिवाइस के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं और किस तरह से ये सारी चीज़ें अनब्लॉक कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जल्दी से इसको लाइक कर दें क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग ज़बरदस्त वीडियो होने वाला है। और जो सॉफ्टवेयर मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ उसका नाम है itop VPN। itop VPN एक बिल्कुल फ्री सॉफ्टवेयर है जो आपको 12 महीने के लिए बिल्कुल फ्री सर्विस देता है। इसको किस तरह से डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है, कॉन्फ़िगर करना है, उसके लिए मैं आपको लेके चलूँगा कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो चलिए शुरू करते हैं।
फर्स्ट स्टेप में हम itop VPN को डाउनलोड करेंगे। उसके लिए हम गूगल में itop VPN लिख के एंटर कर देते हैं तो हमारे पास पहला ही लिंक आ जाता है itop V P N dot com का। इसको हम download VPN for Windows and PC के लिए क्लिक कर लेते हैं और इस तरह की कोई विंडो हमारे सामने ओपन हो जाएगी। आप इस vpn को windows में भी यूज़ कर सकते हैं, मैक में भी यूज़ कर सकते हैं, iphone में भी यूज़ कर सकते हैं और android फ़ोन में भी यूज़ कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल के लिए हम windows के लिए डाउनलोड करेंगे इसको। यहाँ से हम डाउनलोड कर लेते हैं। ये आपको एक साल के लिए बिल्कुल फ्री मिल जाएगा। एक साल तक कोई सब्सक्रिप्शन नहीं है इसकी। इसका पेड वर्जन भी है, लेकिन हमारा जितना भी काम होगा तकरीबन हम फ्री वर्जन से कर सकते हैं। अगर आपकी बहुत ज़्यादा आपको सिक्योरिटी नहीं चाहिए तो आपको पेड फीचर में जाने की ज़रूरत नहीं है। अभी एक दफ़ा ये इंस्टॉल हो जाए तो फिर मैं आपको फीचर कंपैरिजन भी बताता हूँ कि फ्री वर्जन में क्या है और पेड वर्जन में भी क्या है। स्टेप नंबर टू में हमने अब ये जो सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया है इसको इंस्टॉल करना है। इसके लिए हम इसको क्लिक कर लेते हैं ताकि हमारा सेटअप चले और ये सॉफ्टवेयर जो है हमारे सिस्टम के अंदर इंस्टॉल हो जाए। जो भी विज़र्ड है, जो इंस्ट्रक्शंस हैं उसको हमने फॉलो करना है और नेक्स्ट नेक्स्ट करके इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेना है। जब आपके सामने ये स्क्रीन आ जाए तो यहाँ से आपने इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। अच्छा, इसको आपने ध्यान से देखना है, ये एक एडवर्टाइजमेंट है, यानी कि मार्केटिंग टूल है उनकी तरफ से कि iTop का आप vpn इंस्टॉल कर रहे हैं, साथ में आपको क्योंकि फ्री सॉफ्टवेयर है तो फ्री सॉफ्टवेयर में इस तरह की प्रमोशनल एड्स आ सकती हैं। आपको कहा जा रहा है कि जी भाई अगर आप iTop का डाटा रिकवरी इंस्टॉल करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको भी इंस्टॉल कर सकते हैं अभी, लेकिन हम उसमें इंटरेस्टेड नहीं है, हम इसको नो थैंक्स कर देते हैं और नेक्स्ट कर देते हैं। हमें तो vpn इंस्टॉल करना है भाई, डाटा रिकवरी की जब ज़रूरत होगी फिर देखेंगे, इसको नेक्स्ट कर देते हैं। तो हमारा ये इंस्टॉलेशन का प्रोसेस जो है वो चल पड़ा है। ये डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर की स्पीड के ऊपर कि आपकी कंप्यूटर की परफॉर्मेंस कितनी अच्छी है, उतनी देर में ये आपके कंप्यूटर के ऊपर इंस्टॉल हो जाएगा। थोड़ी देर के लिए वीडियो को पॉज कर लेते हैं, जैसे कंप्लीट होता है तो आगे चलेंगे। एक्सीलेंट, हमारा इंस्टॉलेशन का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो चुका है और इस वक्त हमारे सामने एक डैशबोर्ड ओपन हो चुका है, जहाँ पे आपको जो प्रीमियम फीचर्स हैं उनके बारे में थोड़ी सी अवेयरनेस दी जा रही है कि भाई आप स्टे प्राइवेट रहना चाहते हैं, कि आपकी आइडेंटिटी रिवील ना हो इंटरनेट के ऊपर, अपनी लोकेशन चेंज करना चाहते हैं, तो ये सारे वो फीचर हैं जो कि पेड वर्जन के हैं। हमने इन सब में से किसी को नहीं छेड़ना और ये सबसे नीचे लिखा हुआ है still connect to free servers, इसके ऊपर क्लिक कर देना तो आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ से हमने कनेक्ट कर लेना है, कनेक्ट के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारा सॉफ्टवेयर जो है वो कनेक्ट हो जाएगा। बाय डिफ़ॉल्ट इस वक्त हमारा जो सर्वर है वो टोक्यो जापान है, जहाँ से हमारा कनेक्ट हुआ है। अगर आप अपना सर्वर चेंज करना चाहते हैं तो ऑल सर्वर के ऑप्शन के अंदर आ जाएं। यहाँ पे आपके पास बहुत सारे सर्वर्स के ऑप्शन मौजूद हैं, जिसमें से कुछ फ्री हैं और कुछ वीआईपी हैं। जिन जो फ्री हैं उनके आगे फ्री लिखा हुआ है और आगे उनकी सिग्नल स्ट्रेंथ लिखी हुई है कि इस वक्त ये क्या स्पीड आपको दे सकते हैं। तो इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन हैं जो कि बिल्कुल फ्री हैं, उनको आप विदाउट एनी सब्सक्रिप्शन, कोई पैसे दिए बगैर यूज़ कर सकते हैं और का, काफ़ी हद तक आपका जो है काम वो बिल्कुल फ्रीली चल सकता है। आ, इसमें तो सारे सर्वर्स हैं, आ, लेकिन अगर आप सिर्फ डाउनलोडिंग वाले सर्वर देखना चाहें तो ये इस टैब में आ सकते हैं। स्ट्रीमिंग वाले आपको स्ट्रीमिंग के सेक्शन में मिल जाएंगे, सोशल मीडिया वाले सोशल मीडिया में मिल जाएंगे। जैसा कि अगर आपके कंट्री में व्हाट्सएप ब्लॉक है, फेसबुक ब्लॉक है, स्काइप, स्नैपचैट, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, इनमें से अगर कोई भी ऐप आपके कंट्री में ब्लॉक है तो आप हर सोशल मीडिया वाले टैब के अंदर जितने सर्वर हैं उनमें जो फ्री हैं, ठीक है, उनको आप यूज़ करके ये सर्विस जो है अपनी रिज्यूम कर सकते हैं। इसी तरह गेमिंग में ए, सब डिफरेंट गेम्स के लिए सर्वर दिए गए हैं, पबजी के लिए दिया गया है, रोब्लॉक्स के लिए, सीओडी है, कॉल ऑफ ड्यूटी है, ठीक है। तो डिफरेंट गेम्स के लिए अलग-अलग सर्वर दिए गए हैं जो कि ज़्यादातर प्रीमियम है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो इसकी पेड सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, लेकिन मोस्टली काम जो है आपके वो फ्री सर्विस से हो जाएंगे। प्राइवेसी प्रोटेक्शन में अगर आप आ जाएं तो यहाँ आपको कुछ डिफरेंट किस्म के जो हैं प्राइवेसी प्रोटेक्शन के ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। कुछ वीआईपी हैं, जैसे एड्स हैं, फ्री ऑप्शन जो सॉफ्टवेयर है उसमें एड्स बहुत होती हैं, ठीक है, वो आपको बेयर करनी पड़ेंगे अगर आप फ्री यूज़ करना है। अगर आप उनको ख़त्म करना चाहते हैं तो इसको जैसे ऑन करेंगे वो आपसे वीआईपी सब्सक्रिप्शन के लिए पूछेगा, ठीक है। स्प्लिट टनलिंग, स्प्लिट टनलिंग क्या होती है कि अगर जब आप vpn कनेक्ट कर लेते हैं ना तो आपकी सारी की सारी ट्रैफिक जो है, बेशक आप ब्लॉक साइट को ओपन करने कर रहे हैं या एक नॉर्मल सिंपल गूगल वाली वेबसाइट को भी ओपन कर रहे हैं, तो सारी vpn सर्वर के थ्रू होके जाएगी। स्प्लिट टनलिंग का ऑप्शन अगर आप लेते हैं ना तो आपकी जो ब्लॉक ट्रैफिक है वो vpn से जाएगी, लेकिन जो नॉर्मल ट्रैफिक है, जो वेबसाइट ब्लॉक नहीं है, वो डायरेक्टली आपके इंटरनेट पे चली जाएंगी। वो ऑल दी वे जो आपका यूएसए या जर्मनी का सर्वर यूज़ कर रहे हैं वहाँ नहीं जाएंगी। उसका ये फ़ायदा हो जाता है कि नॉर्मल ब्राउजिंग आपकी जो है वो स्लो नहीं होती, क्योंकि vpn से थोड़ा सा डिले आ जाता है। तो अगर आप ये चीज़ यूज़ करना चाहते हैं तो इसके लिए वीआईपी सब्सक्रिप्शन आपको चाहिए।
आई पी वी सिक्स की सपोर्ट है, अगर आई पी वी सिक्स आप अनेबल करना चाहते हैं, आपकी आइडेंटिटी I P V six से जाए तो इस ऑप्शन को अनेबल कर सकते हैं। किल स्विच बड़ा ज़बरदस्त फीचर है। किल स्विच ये है कि अगर आपका vpn डिस्कनेक्ट हो जाता है तो जितनी भी इंटरनेट ट्रैफिक थी आपकी, ठीक है, वो स्टॉप हो जाती है जो vpn के थ्रू जा रही थी आपकी, जितने भी वेबसाइट आपने ओपन की या गेम करी तो वो सारे सेशन आपके किल कर देता है, ताकि आपके सिस्टम के ऊपर उसके बाद कोई एरर्स और ये सारी चीज़ें ज़ाहिर ना हो। डीएनएस प्रोटेक्शन की भी इसके अंदर सहूलत मौजूद है। आईपी कॉन्फ़िगरेशन में बेस्ट सर्वर बाय डिफ़ॉल्ट होता है, उसका कनेक्ट हुआ हुआ, ठीक है, वहाँ से आपको जो है कोई ना कोई आईपी एड्रेस मिल जाता है। अगर आप स्टैटिक आईपी लेना चाहते हैं या डायनामिक आईपी लेना चाहते हैं और अपनी मर्ज़ी से अपना आईपी लेना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको वीआईपी ऑप्शंस में जाना पड़ेगा।
आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आपको मेरे नए आने वाले वीडियो मिले सबसे पहले। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।